कभी 25 करोड़ की बात हो रही है, कभी यहां पैसा ट्रांसफर करो, वहां पैसा ट्रांसफर करो, इधर पैसा ट्रांसफर करो। देखा ना आप सबने, आदिवासी पर यहां पेशाब किया जा रहा है, नेता पेशाब कर रहे हैं, वीडियो वायरल कर रहे हैं। क्या मतलब है कि जात नहीं? कोई भी भ्रष्टाचार हो, नरेंद्र मोदी जी कुछ शब्द नहीं, एक शब्द नहीं बोलेंगे। अब मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है मैं आपको बताता हूं। बलात्कार का कैपिटल है, यस, 11 साल की बच्ची का, 11 साल की बच्ची का बलात्कार होता है, रेप होता है यहां पे। कहां पे? उज्जैन में। पूरा देश जानता है। बेरोजगारी का कैपिटल, बलात्कार का कैपिटल। अच्छा, आपने वो वीडियो देखा, वो मंत्री का बेटा जो है, क्या नाम है उसका, तोमर वाला वीडियो देखा आपने? देखा? अच्छा एक बात बताओ, तोमर जी का वायरल वीडियो आपने देखा, बेटे का वीडियो देखा, मैंने भी देखा। वो वहां पे कभी 15 करोड़ की बात हो रही है, कभी 100 करोड़ की बात हो रही है, कभी 25 करोड़ की बात हो रही है, कभी यहां पैसा ट्रांसफर करो, वहां पैसा ट्रांसफर करो, इधर पैसा ट्रांसफर करो। देखा ना आप सबने? मोदी जी ने इसके बारे में कुछ बोला? क्यों? मोदी जी ने इंक्वायरी कराई? मोदी जी ने सीबीआई भेजी, ईडी भेजी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भेजा? क्यों नहीं? तो, तो चाहे वो व्यापम हो, चाहे वो ये क्या नाम है लड़के का, तोमर, तोमर हो, कोई भी स्कैम हो मध्य प्रदेश में, कोई भी भ्रष्टाचार हो, नरेंद्र मोदी जी कुछ शब्द नहीं, एक शब्द नहीं बोलेंगे, एक शब्द नहीं निकलेगा। मोदी जी एक काम कीजिए, CBI, ED, income tax department को वो वीडियो दिखा दीजिए ना तोमर जी का। पता नहीं शायद उन्होंने देखा नहीं है, बाकी हिंदुस्तान को दिख गया, सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स को नहीं दिखा। अच्छा, एक और वीडियो आपने देखा होगा, आपने वो वीडियो देखा जिसमें एक आदिवासी युवा, युवा खड़ा है, उस पर बीजेपी का नेता पेशाब कर रहा है, देखा? देखा ना? बीजेपी का नेता रीवा में, सिद्धि में, सॉरी, बीजेपी का नेता सिद्धि में आदिवासी युवा के ऊपर पेशाब करता है।
नरेंद्र मोदी जी कहते हैं हिंदुस्तान में जाति नहीं है। आपने कभी बीजेपी के नेता को किसी जानवर पर पेशाब करते हुए देखा है? नहीं, मैंने तो कभी नहीं देखा। मगर वही नेता आदिवासी युवा पर पेशाब करके वीडियो को वायरल कर रहा है। दलितों पर सबसे ज्यादा अत्याचार इस प्रदेश में है। आप बताओ, मुझे बताओ, क्या मध्य प्रदेश में दलितों के खिलाफ अत्याचार नहीं है क्या? तो जब नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कोई जात नहीं है, सिर्फ गरीब है, तो आपका अपमान कर रहे हैं। जात है, दलित है, दलित लड़कियों पर अत्याचार है मध्य प्रदेश में है, सबसे ज्यादा है। आदिवासी हैं, आदिवासी पर यहां पेशाब किया जा रहा है, नेता पेशाब कर रहे हैं, वीडियो वायरल कर रहे हैं। क्या मतलब है कि जात नहीं? जब भागीदारी देने का समय आया, जब सरकार में जगह देने का समय आया, जाति जनगणना का समय आया, तो नरेंद्र मोदी कहते हैं, नरेंद्र मोदी जी कहते हैं जाति नहीं है। और पूरा मध्य प्रदेश जानता है यहां पे क्या हालत है। मुझे गाड़ी में बता रहे थे कि यहां से ट्रेन जाती है, बीमार लोगों को ले जाती है नागपुर, वहां पे इलाज होता है। यहां पे कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, आपको ट्रेन से कहीं जाने की जरूरत नहीं होगी, यहां इलाज होगा। तो देखिए, हमें आप देखिए, पिछली बार चुनाव हुआ, पिछली बार चुनाव हुआ, मैंने कहा देखिए बाकी सब ठीक है, मैं आपको वायदा कर रहा हूं किसानों का कर्जा माफ होगा, किसानों का कर्जा माफ हो गया। छत्तीसगढ़ में मैंने बोला कि देखिए धान आपको 2500 रुपए का मिलेगा, आज छत्तीसगढ़ में धान 3200 रुपए का मिल रहा है। कर्नाटक में हमने कहा कि देखिए कर्नाटक की महिलाएं बस के लिए एक रुपया नहीं देंगे, फ्री में घूमेंगी। कर्नाटक की महिलाएं आज फ्री में कर्नाटक में बस में घूमती हैं। हमने यहां पे कहा है किसानों का कर्जा माफ होगा, इस चुनाव के बाद होगा, गारंटी करके कह रहा हूं चुनाव के बाद किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा, देख लेना आप। मैंने कहा भैया सिलेंडर कितने का मिलता है, शिवराज चौहान जी की सरकार में कितने का मिलता है? ग्यारह सौ का, ग्यारह सौ का। अच्छी तरह सुनो, चुनाव के बाद हमारी जो यहां माताएं बहनें हैं, सिलेंडर पांच सौ रुपए का होगा, लिख के ले लो।
और जो मैं कहता हूं मैं करके दिखा देता हूं।